स्टैनल जो भी ये विडियोग्राफी के लिए मतलब बेस्ट गिंबल मैं एक सेलेक्ट किया हूं जब्सक्राइब को निकाला हूं जबरदस्त गिंबल है बहुत ही अच्छा है 2 दिन पहले ही आया है 2 3 दिन पहले भी आया है मैं उसको आज करने जाड़ा हूँ आप गौर से देखिए उनका क्या-क्या फीचर से उनके बाले में बदाऊंगा कितना लाइट वेट है कितना पेलोड है क्या फीचर से उसके अंदर मैं सारा चीज आपको बताने वाला हूँ यह हमारा गिंबल यह दो दिन पहले आया है भी इसको मैं अभ यह बिद्ध करता है ना वह जब पकरते हैं आप तो शेक करता है तो वह से शेक नहीं होना चाहिए उसके लिए जबरदस्त गिंबल है यह बहुत ही अच्छा है और अब से जबरदस्त में प्वैंट एक्स्क्लूजिव फीचर वह जबरदस्त है उसको क्या बताया आपको वाइट एंगल वीडियोग्राफी वाइट एंगल वीडियोग्राफी ना उसका जबरदस्त है क्योंकि बहुत सारे गिंबल मैं देखाओ उड़ी व्यू उसमें क्या होता है कि आपको वाइट एंगल जैसे ही आप क्लिक करेंगे बदल्ब के शिफ्ट हो जाएंगे देशी स्वाक्य है मैं आपको इन्मक्सिक करके दिखाता हूँ अच्छा इसके अंदर और बॉक्स है यह अमेजन का बतब पार्सल बॉक्स और कुछ नहीं है इसके अंदर पिर बॉक्स वाउ क्या पैकिंग किये बॉक्स के अंदर बॉक्स प्लास्टिक से शहा से पैकिंग कर दिया है लेकिन अपर वाले से कुछ शीख नहीं है क्यों अपर वाले तो प्लास्टिक को बन Grae d यह पर इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है प्लीज एटेस्ट इंपोर्टेंट इन फोल्डर बिफोर स्वीचिंग ऑन दे गिंबल कैंड इस्टेक्शन और वीडियो वीडियो बिफोर यूज यही सब है तो यहां पर कुछ फीचर्स है इसका अल्ट्रा लाइट वेट है यह 25 59 ग्राम का और पॉटेवल डिजाइन है यह पॉटेवल डिजाइन मतलब बोले तो फॉल्डिंग है और उसके बाद फिर थी एक्सिस से स्टेपलाइशन है मुमेंट मोड है क्विक रोल स्वीच है मतलब एक ही जटके में एक ही बटन में आपको पॉट्रें मोड और दोनों मोड भी आपको एक ही प्रेंस में हो जाएगा और फेशन है सबसे जवरदाश्य जावर यह इंद बान आप किलिक करेंगे तो आप क्या करेंगे के अब बहुत सारे चीज है इन बोक्स में आवना इंद बाक्स में आई स्टेडी होगा एक गिंबल होगा मिनी ट्रैपोड हो पाउच होगा और केबल केबल होगा रिष्ट स्ट्रेप होगा क्विक स्मार्ट गाइड होगा तो यह अपलिकेशन का मतलब यहां पर एक QR कोड भी है चलिए मैं जल्दी से मैं इसको डबा निकाल के आपको दिखाता हूँ इसके अंदर और कुछ नहीं है कुछ नहीं है यह देखिए में आपको यह गिंबल हो गया आपका कि इतना है एक बालिस भी नहीं है यह ट्राइपोड हो गया आपका यह ट्राइपोड है इसको आप यह ट्राइप यह केबल है यह यूएसबी टू सी टाइप केबल है इसको आप चार्जिंग के लिए यह कुछ मैनुल गाइड है इसमें यह आपका स्टेप है जो कि हाथ में लागा कर तो कर सकते हैं ताकि बूल से गिरी भी गया तो बच जाएगा क्योंकि किम्ती चीज़ है तो इसके अंदर क्या है यह खाली डबड़ा खाली बोतल यह कुछ नहीं है अच्छा यह यह पाउच है इसको केड़ी करने लिए बहुत ही सोफ्ट है यार बटवा है बटवा इसको रखने के लिए यह खाली पदाख है जो कि मदब खाने लैक नहीं है भाई बोल से भी बच्चे से दूर रखना और अपने से भी ज्यादा दूर रखना मतलब बहुत ही डेंजर चीज़ है यह खेर इसके अंदर और कुछ नहीं है तो मैं क्रोस चेक कर लेता हूं कि क्या-क्या मिला नहीं मि है अभय को कष्च नहीं है इसके अंदर लूस करना今 लूस करना है है यहां पर अनलोग करना कि अद्ब रॉल कि अनोग हоде इसको अनलोग हो गिए यह सारा अनलोग हो गिए यह अपने हम उफ unbelievable आज यसे यह सीधा करेंगे यहां उफ को आपको टाइट कर देना हुझ था कहें नहीं आपको मुभाइल गिर यह नहीं और यहां से ते भी यह जो जो आज़े रहता का है इसको कर लेका लिए है अब डेक्षे हैं को इसको क्छत नहीं तो सबसे पहले मैं मैं फ़र्या प्लंड किया बेटन सेरे यहां पर जोम इंड जोम-आउट का यहां पर यहां करने लिए और उसके बाद यह मोट को चेंज चो करेंगे यहां पर मतब किलिक होगा और यह को यह आपको है मोड़ मसम्हार आप को केमरा में जाना है विडियो तो आप इसको यहां लगा दीजा कि अ अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अगर आपको वीडियो बनाना है या फिर कुछ भी करना है टेबल पे ड़क दीजे आपका इस तरह से करेगा मौंट हो जाएगा तो चलिए सबसे पहले इसको आप मैं मोबाइल को इसमें मौंट करता हूँ अचा खैर इसमें एक इस्टेक्शन यह भी है फून केमरा डायक्शन मैक्श और फून प्लेस्ट इस तरह से होना चाहिए यह इस तरह से मुबाइल को मौंट करना है ताके आपका बीच मेरा है हाँ इस तरह से बीच में आना चाहिए है ताकि कि अपका मोटर सारा डॉक्टर को किसी भी मोटर को ज्यादा लोड़ना पड़े सारे मोटर को मोटर को बैलेंस में वेट मिलें जैसा कि आपको बता यह थ्री एक्सिस गेंबल है तीन इस में मुवमेंट इसका है तो जैसे की मत तो यह देखिए आपको 270 डिग्री में मुव करेगा यह है इसको पैन डिग्री में इसका हो जाएगा तो यह हो गया आपका ठीक है यह हो गया आपका पैन आसे और उसके बाद फिर आपको यह देखे तिल टैक्सिस जैसे कि मैं इसको आप भी रगेता हूं और यह tilt axis देखे इस तरह से tilt axis इसको tilt axis बोलते हैं tilt axis में सुरा सापको compromise करना पड़ेगा क्योंकि यह gimbal especially बनाया गया है wide angle video graphie के लिए wide angle video graphie में आपको पीछे जो बंदब आप वाइड अंगिल जब camera स्विछ करते हैं तो आपको बहुत सारे gimbal में आपको पीछे का motor दिखाए देता है लेकिन इसका motor दिखाए नहीं देता है इतने अच्छे से design किया गया है इसी चीज़ के लिए बहुत खेमास है यह gimbal और बहुत ही light weight है 280 ग्राम का यह बंदब इसका यह पेलोड है यह 280 ग्राम का mobile बंदब जिसका mobile highest भारी जो रहेगा 280 ग्राम अब यह mobile load को बंदब बरदास कर सकता है तो उसके बाद इसका बैटरी इसका चार्ज करने का जो है चार्ज करने में आपको 2-5 गंटा ले लेगा लेकिन आपको backup दे 8 गंटा या 8 गंटा तो यह है आपको उसके बाद टिल्ट का यह है रॉल अक्सिस में एक बाद आप प्रेस करेंगे पावर बटन को तो इस तरह से आपको हो जाएगा तो आपको मैं तीसरा बसाबावाओं कि यह यह है आपको roll axis डेक्स में आपको क्या है एक बाद आप पा तो इस तरह से आप ले सकते हैं और इसमें वीडियो इस्टेवलाजेशन जबर्दत है इसका जित्रा मी मतलब तारिफ करें बहुत ही कम है वीडियो गड़ा की इस्टेवलेशन जो होता है ना नंबर वन इसका होता है मैं आपको आउट्डोर रिसूटिन करके देखा इस तरह से यह गिंबल बहुत ही मतलब खुशुरत और दिखने में बले कलरका है और यहां पर सिल्वर का यहां पर जो है अच्छे से मतलब इसको कलर दिया गया है जो कि मैटलिक है यह साथ तो और उसके बाद फिर यह जो मतलब गिंबल जो है मैड आफ सॉलिड प्लास्ट सारे गिंबल जो होते हैं प्लास्टिक के ही बने होते है और ये वायट वेट है वेट है टू फिटीञ ग्राम है शे ब्लाक ना चाहता हूं यह यह गिंबल जो हैping और सिर्फ मोबैल के लिए है मोबाइल इस प्लीर मोंड कर सकते हैं ए च्थी प्लीर को विडियो इस्टेबलाइशन होता है इसे वीडियो इस्टेबलाइशन जबरदस्त होता है और वाइड एंगल का उन्बॉक्सिंग उन्बॉक्सिंग में कुछ लाइड जो भी मतब सरसली निगासे मैंने जो बताया इनका जो बोटा-बोटी जो फीचर से मैंने बता दिया है और मैं इसका फुल टुट्रियल देने वाला हूं कैसे यह वर्क करता है कि सब्सक्राइब करना पड़ेगा और कहा मदब क्या-क्या उसमें मतब बोड है वीडियो मोर्स हैं और किस तरह से मतब विडियो इस् दिखाऊंगा तो इसके लिए हमारे सेनल पे आप बने रहिए नेक्स्ट वीडियो हो सकता है कि इसका फुल टुट्रियल आए तो गाइस तिन देन खुस रहिए खुस रखे बाइबाइ झाले